नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप जानते हैं, हम सॉल्व कर रहे हैं letusc बुक का चैप्टर सिक्स की प्रॉब्लम्स। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। Problem डी में हमें एक प्रोग्राम लिखना है to generate all the combinations of one two and three. तो देखिए वन टू एंड थ्री के टोटल सिक्स कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं, जैसे कि one two three, one three two, two one three, two three one, three two one and three one two. तो हमें एक ऐसा प्रोग्राम लिखना है जो ये सारे कॉम्बिनेशंस जनरेट करे। प्रोग्राम देखते हैं। देखिए ये बहुत ही एक अच्छी प्रॉब्लम है क्योंकि इसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। फर्स्टली इसमें हमें टू प्राइम कंसेप्ट सीखने को मिलेंगे। एक कंसेप्ट है नेस्टेड लूप्स का और दूसरा कंसेप्ट है कंटिन्यू का। नेस्टेड लूप्स होते हैं जब हम एक लूप के अंदर दूसरे लूप को कॉल करते हैं तो उसको नेस्टेड लूप कहते हैं। तो इस प्रॉब्लम के अंदर हम थ्री लेवल ऑफ नेस्टिंग करेंगे, यानी कि एक फॉर लूप के अंदर दूसरा फॉर लूप और दूसरे फॉर लूप के अंदर तीसरा फॉर लूप, तीन फॉर लूप हम कॉल करेंगे एक के अंदर एक नेस्टेड वे में। और दूसरा कंसेप्ट है कंटिन्यू का, how does continue behave. तो जैसा कि आप जानते हैं कि अगर हम किसी भी लूप के अंदर कंटिन्यू बुलाएंगे तो कंटिन्यू के बाद कोई भी लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी और हम तुरंत इस उस लूप से बाहर आ जाएंगे और दोबारा से इवेल्यूशन वाली कंडीशन, इवेल्यूशन वाली लाइन पर आ जाएंगे और दोबारा से हम कंडीशन एवेल्यूएट करेंगे कि हम इस लूप के अंदर एंटर कर सकते हैं या नहीं। एग्जाम्पल देखिए इस कोड को। सबसे पहले हमने अपना मेन डिक्लेयर कर लिया है और इसमें हमने आई, जे और के तीन वेरिएबल डिक्लेयर किए हैं जो कि इन तीनों लूप्स को ड्राइव करेंगे। ठीक है, तो हमारा पहला लूप वन से लेकर थ्री तक चलेगा आई की वैल्यू के लिए, दूसरा लूप जे की वैल्यू वन से लेकर थ्री यानी कि वन टू थ्री, और तीसरा लूप के की वैल्यू वन टू थ्री के लिए चलेगा। अब देखिए अंदर हमने क्या किया है कि हम कोई भी ऐसा नंबर प्रिंट नहीं करवाना चाहते जिसमें कोई भी दो, दो नंबर सेम हो, दो डिजिट सेम हो, जैसे कि वन टू टू है ना, one three three, three two two, ऐसा कोई नंबर नहीं प्रिंट करवाना चाहते। तो जब हमने क्या किया कि जब भी आई और जे इक्वल हो या जे और के इक्वल हो या के और आई इक्वल हो, यानी कोई भी डिजिट एक दूसरे के इक्वल है, तो हम कंटिन्यू हो जाएंगे। कंटिन्यू हो जाएंगे मतलब क्या, कंटिन्यू होते ही अब ये प्रिंट स्टेटमेंट प्रिंट नहीं होगा हमारा, है ना। कंटिन्यू जैसे ही आया तो अब लाइन नंबर एटीन प्रिंट नहीं होगी और सीधे हम लाइन नंबर ट्वेल्व पे आ जाएंगे। ठीक है, अब देखिए इसको मैं आपको एग्जीक्यूट करता हूँ और इसका हम आउटपुट देखेंगे और फिर इसको डिबग करने की कोशिश करेंगे। देखिए हमने इसका आउटपुट देखा, हमारे सिक्स के सिक्स कॉम्बिनेशन सारे जनरेट हो गए वन और वन टू और थ्री का इस्तेमाल करके। अब इसको मैं लाइन नंबर सिक्सटीन पे डिबग पॉइंट लगा देता हूँ और हम इसको डिबग करके देखेंगे। अभी आई की वैल्यू वन है, के की वैल्यू वन है, जे की वैल्यू वन है और हमारा लाइन नंबर सिक्सटीन पे कंट्रोल आके रुक गया है क्योंकि ये कंडीशन हमारी ट्रू हो गई। अब देखिए जब मैं स्टेप ओवर करूँगा तो हमारे जो कंट्रोल है वो लाइन नंबर एटीन पे नहीं आएगा, सीधा कंट्रोल हमारा लाइन नंबर ट्वेल्व पे चला जाएगा। तो देखिए मैं स्टेप ओवर करता हूँ ये देखिए लाइन नंबर ट्वेल्व पे आ गया। अब दोबारा से कंडीशन इवेलेट होगी तो एक स्टेप मैंने आगे बढ़ाया तो देखिए के की वैल्यू वन से टू हो गई, है ना। और फिर से अब आप इफ़ कंडीशन हमारी अभी भी ट्रू है तो इसलिए फिर दोबारा से कंटिन्यू आ जाएगा। देखिए हम कंटिन्यू में आ गए। फिर मैं करूँगा तो कंटिन्यू के बाद सीधे फिर दोबारा लाइन नंबर ट्वेल्व पे आ जाएगा कंट्रोल। देखिए दोबारा लाइन नंबर ट्वेल्व पे आ गया। फिर मैंने स्टेप ओवर किया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, स्टेप ओवर करते ही के की वैल्यू थ्री हो जाएगी। देखिए के की वैल्यू थ्री हो गई और फिर से हम इस कंडीशन को एवलेट करेंगे। ये कंडीशन ट्रू है क्योंकि I is equal to J है, ठीक। फिर हम कंटिन्यू पे आ गए, फिर हमने स्टेप ओवर किया, तो इसी तरह से हम चलते चले जाएंगे और फाइनली आप आउटपुट देख ही चुके हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। बने रहे मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के नेक्स्ट Problem के साथ। धन्यवाद।